प्रवास और सुरुची पूर्ण भोजन का भी योग है कोई खोई हुई विवस्तु आज मिलने की संभावना आदिक है फिर भी अपने विचारों और आवेश को अंकुष में रखियेगा द्रशब आज दिन भर आनंद मन पर छाय रहेगा अपने कारे में विवस्तित रूप से आप आगे बढ़ पाएंगे और योशना के रुसार कारे कर पाएंगे अपूर्ण कारे को स्टफलता पूर्वक पूर्ण कर पाएंगे कारे आले में सहकर्णियों का स्टहियों करच्छा मिलेगा मित्वर आज का दिन मत्यम रहेगा नएकारे का प्रादम बना करने की गड़िश्य की सला है जीवत साथी और संतान की विशय में चंता रहेगी जिसके कारण मन में उत्वेक बना रहेगा पेट में अजीरता रहने के कारण स्वास्ते भी कुछ नरम गरम रहेगा खर्च की भी मांत्रा आज कुछ अधिक रहेगी कर्ण आज आप संभल कर चलिएगा शारे एक स्पूर्ति और मांसिक प्रसनिता बनाए रखने के लिए आज कष्ट का अनुपफ हो का छाती में पीडा, अथ्वा अन्य विकार से भी कष्ट की अनुपुटी होगी घर में सदसों के साथ उग्र चर्चा या वाद्विवाद हो जाने से भी मन में दुख बना रहेगा सिंग कारे सफलता और पतिस पर्थों पर विजय मिलने से आपके मन में प्रसनिता चाही रहेगी ऐसा गड़ेशी कहते है भाई बेहनों के साथ बंधन में मिठास भी वरी रहेगी मित्रोर्स नहीं जनुप के साथ किसी रमनिया परेटन स्थर पर खूलने फिरने का अनंद उठा सकेगी कन्या आपके लिए आज का दिन शुप रहेगा ऐसा गड़ेशी कहते है वाणी के मधूर्ता से जुसरे लोगों के मन पर अपनी स्थकरात्मक छाप छोड़ सकेगे पारिवारे कवातावरन भी अच्छा रहेगा फिर भी वाणी पर सयम बरतने से वादिवात की संभावना कम हो जाएगी तुला आपके प्रते कारे में आत्मिश्वास चलकता हुआ दिखेगा ऐसा गड़ेश जी का अशिरवात है आर्थी क्योटनाई भी सललता पूर्वग बना सकेंगे शालीरिक और मांसिक रूप से प्रसनता कानुभव हो का वस्तरा पूशन और आनंद प्रमूत के पीछे खर्च होगा गड़ेश जी कहते हैं कि आज के दिर्न मौध, शौक और मरुरुधिन के पीछे खर्च होगा स्वस्ते के संभन्ध में शिकायत रहेगी मन के अंदर चिंता की भावना रहेगी दुर्खटना से बचे, कुटुम्बी जनों और सगे संभन्धियों के साथ गलत फहमी या अनपन होगी धनू, आर्थिक लाब और समाजिक प्रतिष्ठा मिलने के साथ आप पारिवारिक जीवन में भी सुक संतोष की भावना अनुभव करेगे करीश जी की क्रिपा से आए विविध्य और व्यापार मिला पिलेगा मनप्रसंद पात्र के साथ सुखत शन भी देगा मखर, परिवार और संतानों के विशे में आपको आनंद के साथ साथ संतोष का भी अनुभव होगा मित्रोर्स नेही जनों के साथ फुई भी भेट से आपका मन प्रसंद हो उठेगा व्यापार में धन की उगाही के लिए बाहर जाना पड़ेगा जो कि लाप प्रत रहेगा कुंब, प्रतिस पर्दियों के साथ वाद विवात ना करने की सलह गरीश चीतेते हैं शारीरिक और अस्वस्ता बनी रहेगी शित्यलता और आलस्या बना रहेगा सिर्विमान सी ग्रूप से प्रसंदा बनी रहेगी विवसाय में उचल्दी कारियों के साथ कारेकर्दे समय संभल कर रहे मीर आज अनाते कारियों में ना उलचने की करनेश चीत सलह देते हैं क्रोध और वानी पर सहयं मरत देगा अरोग्य के विशे में साथ थानी रखियेगा सरकार विरूधी प्रवर्दियों से दूर रहेगा रोगों के इलाज के विशे धन के तवर्चनी की संभावना है